नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक, आज शुरू करने जा रहे हैं State Symbols Of Bihar. सबसे पहला हम बतलाने जा रहे हैं state emblem. Bodhi, the Bodhi tree flanked by two swastiks. यहाँ पर आप देख रहे हैं यह बोधि ट्री का है और दो स्वस्तिक है, एक बाएं साइड में है, दूसरे दाएं साइड में है। The Bodhi tree flanked by two swastiks. The base of tree is brick with Bihar, uh, Urdu uh, Bihar uh, inscribed on it. आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ब्रिक बनाया गया है वह बिहार का है, बिहार लिखा हुआ है या आप दिखाई पड़ रहा है। It is official logo of the government of the Bihar. यह ऑफिशियल लोगो है। आप सरकारी कोई भी पत्र निकलता है तो उसमें यह लोगो बहुत ज़रूरी है। इसमें दो स्वस्तिक है, एक यहाँ है और एक यहाँ है, और उर्दू में जो बिहार लिखा हुआ है यह ब्रिक में यहाँ दिया हुआ है। तो यह बहुत अच्छी आपको देखने में लग रहा होगा। चलिए मैं आगे बढ़ रहा हूँ। स्टेट ट्री बिहार का कौन है? तो स्टेट ट्री आप देख रहे हैं यहाँ पर पीपल का है, पीपल यहाँ वृक्ष है, पीपल का वृक्ष है जिसको हम फाइकस रेलिजियोसा कहते हैं और यह सेक्रेड फिग कहलाता है। और it is found in the subcontinent of India. यह सब कंटिनेंट के क्षेत्रों में, उप भारतीय उपमहाद्वीप के क्षेत्रों में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है और यह ऑक्सीजन प्रदाता के रूप में जाना जाता है। कोई भी वृक्ष के पत्ते डोले या नहीं डोले, पीपल के पत्ते डोलते ही हैं। और यहाँ पर पहले जितनी भी सभाएं होती थी पंचायत के, सब यहीं पर किए जाते थे। तो यह जो है कविताएं भी इसके बारे में कई लिखी गई है। पीपल के पत्ते गोल गोल डोलते रहते हरदम, इस तरह की कविताएं बहुत प्रचलित है। मैं आपको बता रहा हूँ यह हिंदुइज्म, जैनिज्म और बुद्धिज्म के यह बहुत ही आदर्श वृक्ष के रूप में जाने जाते हैं। गौतम बुद्धा इन्हीं वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी, बोधि प्राप्ति हुई थी। बोधि मीन्स होता है ज्ञान प्राप्ति। यह जो होता है और यह उन्हीं के वृक्ष के नीचे फाइकस रेलिजियोसा उसको कहा जाता है। रेलिजियोसा रिलीजियस शब्द से बना है, इसलिए फाइकस रेलिजियोसा कहा जाता है, जिस वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यहाँ आप देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, बहुत अच्छी बातें हैं कि its fruits are use to cure heart related disease, या इसके फ्रूट्स जो हैं सो हार्ट रिलेटेड डिजीज को यह जो है आपको प्रोटेक्ट करता है। और इस यह पीपल के वृक्ष जो है, जो पिपलाद ऋषि महान ऋषि थे, वैदिक ऋषि थे और उनका यह पालन करने वाले हैं, इसलिए पीपल के औलाद कहलाते हैं, इसलिए पिपलाद ऋषि कहलाते थे। यह आप लोगों को जानकारी होगी। और वह क्योंकि उनके माता पिता बचपन में ही डेथ कर गए और पीपल के वृक्ष के ने ही उनको पालन किया था। एक्चुअली वह दधीची ऋषि के पुत्र थे, तो दधीची ऋषि तो अपनी हड्डी तक दान कर दिए, जिसके कारण उनको माता पिता का सुख नहीं मिल सका। मैं आपको बता रहा हूँ State Flower हमारा मैरीगोल्ड है, गेंदा का फूल। गेंदा का फूल बहुत बेहतर है, बहुत सुगंधित होता है, बहुत ही आकर्षक होता है और इसका नाम जो है मैरीगोल्ड, गेंदा हम लोग कहते हैं। बायोलॉजिकल नाम इसका है टेजेटिस, टेजिटिस इरेक्टा कहा जाता है। यह सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल क्लाइमेट इसके लिए ज़रूरी होती है। और यह जो होता है मुख्य रूप से यह गोल्डन, ऑरेंज और येलो कलर्स में यह फूल पाए जाते हैं। बहुत सुंदर होता है, बहुत ही आकर्षक होता है, सुगंधित होता है। मैं आपको बता रहा हूँ स्टेट बर्ड स्पैरो। स्पैरो जो है हमारे घर आंगन को आ, आ, में फुदकती रहती है और हमारे घर आंगन के कीड़े मकोड़े और गंदगी को हटाती रहती है। और इसका यह जब आगमन जिस घर में हो, जिस घर में इनका आगमन होता है, इसका मतलब है कि शुद्धता आ गई है। जब या जिस घर से यह चली जाती है, इसका मतलब है बीमारी वगैरह आएगा। तो इनका प्रेजेंस रहना शुभ और शुद्धता के रूप में जाना जाता है। और यह हाउस स्पैरो भी कहा जाता है क्योंकि हमारी झोपड़ियों में, हमारे घर आंगन में यह रहती है और हाउस स्पैरो कहा जाता है। पैसा डोमेस्टिकस, डोमेस डोमेस्टिक शब्द से डोमेस्टिकस बना है और उसी वही नाम है, बायोलॉजिकल नाम है। छोटा है, स्मॉल है, प्लम्प है, ब्राउन ग्रे बर्ड्स हैं, विथ शॉर्ट टेल है। यहाँ पर देख रहे हैं बहुत बड़ा टेल नहीं रहता है।
और यह जो है आपका many species of sparrow make their nest on the building, trees and houses. मैंने कहा ना पहले हम लोगों के यहाँ फूस का घर होता था और फूस के घर में निश्चित ही रहते थे, उन लोगों को कोई विशेष जगह की ज़रूरत नहीं रहती थी। लेकिन अब बिल्डिंग हो जाने पर थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन उसमें भी ये लोग रह जाते हैं। घास फूस और लकड़ी से या अपना घर बना लेते हैं खुद और उसी में रहते हैं। प्राइमरली सीड सीड ईटर होते हैं, through they also consume small insects. बहुत सारे स्मॉल इंसेक्ट को भी खाते हैं, इसलिए यह हमारी शुद्धता का प्रतीक भी माना जाता है। State Animal है ऑक्स है, जो हम लोगों के लिए खेती के लिए भी बहुत और ट्रांसपोर्ट के लिए प्राचीन कालों से इसका इनका उपयोग किया जाता रहा है। Ploughing, transport, pulling carts, hauling wagons and even riding. इस बहुत सारे लोग इसका आपको कृषि कार्य में उपयोग करते हैं। कृषि कार्य के विभिन्न कृषि कार्य में दौनी से लेकर के आपका पटवन में भी इनका उपयोग होता है। बड़े-बड़े लकड़ी के सामान को ढोने में या बहुत सारे सामान को ढोने में भी इनका उपयोग होता है। बहुत उपयोगी यह रहे हैं। और यह जो है इनका साइंटिफिक नाम है जिसको हम बायोलॉजिकल नेम कहते हैं, बॉस टोरस कहते हैं। और इनको पवित्र भी माना जाता है। इनका भी अगर आप दरवाजे पर रखे हुए हैं तो जितनी भी निगेटिव भूत पिशाच सबको यह समझ जाते हैं और यह आवाज़ करने लगते हैं। इनके प्रेजेंस से वो भीतर घर के भीतर नहीं जा पाते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छी शुभ चिं, शुभ चिंतक है हम लोगों के लिए, हम लोगों के लिए प्रोटेक्टर भी हैं। State Game जो है कबड्डी है। कबड्डी हम लोगों के यहाँ प्राचीन कालों से इवन महाभारत में और रामायण में भी चर्चा है, हनुमान जी भी कबड्डी खेलते थे। तो यह गेम कबड्डी जो है बारह प्लेयर के साथ खेला जाता है। सात प्लेयर इस टीम में रहते हैं, रिमेनिंग इन द फील्ड में रहते हैं। और यह जो है कबड्डी, इसमें कोई विशेष आपको इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। महंग आज की महंगाई के दौर में जहाँ काफ़ी खर्चीले खेल हो गए हैं, इसमें कोई खर्च नहीं होता है और फिज़िकल एक्टिविटी भी खूब होता है। इसलिए गांव और समाज में कबड्डी की बहुत प्रचलन भी। यहाँ कबड्डी खेलते हुए देखते हैं बच्चे, इसमें कोई इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं होती है और बहुत ही अच्छा है।
स्टेट फिश है देसी मांगूर है, जो आप देखते होंगे, आ, खाते भी होंगे। देसी मांगूर है, इसको वॉकिंग कैट फिश कहा जाता है। देखने में कैट जैसा लगता है, बहुत एक्टिव होते हैं ये लोग। और 2008 से इसका बिहार गवर्नमेंट के डिसीजन के बाद से इसको स्टेट फिश में इसको रखा गया। और इसका साइंटिफिक नेम है क्लेरियस बैट्रिकस, इसका साइंटिफिक नाम है जिसको हम बायोलॉजिकल नेम कहते हैं। अब हम आते हैं स्टेट फ्रूट मैंगो, सभी फलों का राजा आम, तो इस सभी फलों का राजा भी कहलाता है। और यह जो है मैंजीफेरा इंडिका है। यह केवल स्टेट फ्रूट ही नहीं है, हमारे नेशनल फ्रूट ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है। हमारे यहाँ बिहार में तो आदिकाल से इसका प्रयोग किया जाता है और काफ़ी टाइप्स के होते हैं और काफ़ी मनभावन होते हैं और बहुत दिनों तक इनका आपको फल आप मिलते रहता है, क्योंकि कई वेराइटीज़ हैं जो लेट वेराइटीज़ भी या अर्ली वेराइटीज़ हैं। तो इसलिए यहाँ पर बिहार के लिए यह फ्रूट जो है बहुत ही उपयोगी है। मैं State Song की बात कर रहा हूँ। State Song ज़रूरी है, बहुत सारे बच्चे नहीं जानते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो State Song है उसके लिखने वाले हैं पोइट हैं सत्यनारायण जी हैं। सत्यनारायण जी से कई कार्यक्रम में सुनने का, जानने का मौका मिला और ख़ुद मंच पर हम लोग बैठ कर के एक साथ कविता पाठ भी कई कार्यक्रम में किए हैं, टीवी प्रोग्राम से लेकर के कई प्रोग्राम में, तो उनसे सीखने का भी मौका मिला है। अभी भी जिंदा हैं वह। मेरे भारत के कंठहार तुझको सत सत वंदन बिहार, बहुत अच्छा इसको लय में गाया जाता है। और ये जो है पोइट सत्यनारायण जी लिखे हैं इसको। म्यूज़िक जो है यह दिया गया है हरि प्रसाद चौरसिया और शिव कुमार शर्मा के द्वारा दिया गया है और यह एडॉप्ट किया गया है 2012 में State Song. स्टेट जो प्रेयर है वह भी बहुत ही अच्छा है। मुजफ्फरपुर के मोहम्मद चिश्ती जो हैं वही लिखे हैं, बहुत ही अच्छा है। मेरे रफ्तार पार सूरज के सूरज की किरणें नाज करे, यह उनकी प्रथम लाइन है। यह बहुत ही अच्छा, अच्छा है आपको State Prayer. यह आपसे पूछे जाएंगे, इसलिए एक जगह हमने संकलित कर आप लोगों को प्रस्तुत किया है। चलिए, जय हिंद।